10 लड़के मेरी टीम में थे और 7 फॉरेन एक्सपर्ट्स थे हमारे और 20 से 25 की एडिफिस इंजीनियरिंग की टीम थी।
जी। सर, जैसे आपने एक्सपीरियंस बताया, आप इतने कितने दूर थे, मतलब पूरे जब
मैडम सिर्फ 70 मीटर दूर थे इस ब्लास्ट से।
वो शख्स जो ब्लास्ट से था महज 70 मीटर दूर, वो शख्स जिसने दबाया वो हरा बटन, जिसके दबते ही धराशायी हो गया ये गगनचुंबी टावर।
तो होने के बाद हम पांचों अंदर गए और हम लोगों ने बिल्डिंग को अच्छी तरह इंस्पेक्ट किया। उसके जस्ट 5 मिनट बाद हम लोग रो रहे थे।
वो शख्स जो ट्विन टावर ढहने पर हो गया इमोशनल। वो इमारत जिसे बनने में सालों लगे, सैकड़ों करोड़ रुपए खर्च हुए, वो सेकेंडों में जमींदोज हो गई, पल भर में मलबे में तब्दील हो गई। आसमान को छूती दोनों बिल्डिंग जब मलबे में तब्दील हो गई। इस कंट्रोल डेमोलिशन की तैयारी काफी वक्त से चल रही थी और जिस एक्शन के लिए तमाम कोशिशें थीं, तमाम देश और विदेश के एक्सपर्ट्स लगे हुए थे, वो एक्शन महज 10 सेकंड के भीतर पूरा हो गया। दोपहर के 2:30 बजते ही ब्लैक बॉक्स यानी डायनामाइट बॉक्स में लगी ब्लैक नुमा नॉब को 9 से 10 बार घुमाया गया। लाल बत्ती की इंडिकेशन होती है। ब्लास्ट के लिए हरा बटन दबा दिया जाता है और ये हरा बटन दबाने वाले हैं चेतन दत्ता। भारतीय ब्लास्टर चेतन दत्ता ने ब्लास्ट के वक्त की पूरी कहानी सुनाई कि कैसे एक बार को वो रो पड़े।
मतलब अब लग रहा है कि जो सोचा था वो कर पाए।
बिल्कुल बिल्कुल, जो हमारी प्रेडिक्शन थी वो 100% सक्सेसफुल हुई है और 100% पास हुई है।
अच्छा, जैसे कहते हैं ना कि एक पूरी टीम का वर्क होता है, तो पूरी टीम बधाई की पात्र है कि कर दिखाया।
सर बिल्कुल पूरी टीम बधाई की पात्र है। और जब ब्लास्ट होने के बाद हम पांचों अंदर गए और हम लोगों ने बिल्डिंग को अच्छी तरह इंस्पेक्ट किया। उसके जस्ट 5 मिनट बाद हम लोग रो रहे थे।
चेतन उस धमाके के वक्त महज 70 मीटर की दूरी पर थे। लाजमी है कि ये बात सुनकर आप भी रोमांच और दहशत से भर गए होंगे। तो सुनिए ब्लास्टर चेतन दत्ता से कि उस पल उनके और उनकी टीम के मन में क्या चल रहा था।
आधे घंटे पहले जब सायरन कुछ दबा दिया गया, बजा दिया गया, आधे घंटे पहले हम पांचों आपस में एक दूसरे से कोई बात नहीं कर रहे थे, सिर्फ एक दूसरे का चेहरा देख रहे थे। और जैसे बटन दबा, बटन दबने के इमीडिएटली बाद जब मैंने खड़े होकर बिल्डिंग की तरफ देखा तो सिर्फ वहां धूल का गुबार था और कुछ चिंताएं थी और उन चिंताओं को देखते हुए हम लोगों ने धूल को सेटल होने की वेट नहीं की, जेब से मास्क निकाले एंड हम सब भागते हुए बिल्डिंग की तरफ गए। और हमारा पहला कंसर्न एमराल्ड कोर्ट था, उसको चेक किया, it was completely safe. एक ATS की तरफ हल्का सा एक जो कंपाउंड वॉल है उस पर थोड़ा सा पत्थर गिरा है, जिसकी वजह से 3 या 4 मीटर कंपाउंड वॉल टूटी है and everything is safe as per our plan. 10 लड़के मेरी टीम में थे और 7 फॉरेन एक्सपर्ट्स थे हमारे और 20 से 25 की एडिफिस इंजीनियरिंग की टीम थी।
जी। सर, जैसे आपने एक्सपीरियंस बताया, आप इतने कितने दूर थे, मतलब पूरे जब।
मैडम सिर्फ 70 मीटर दूर थे इस ब्लास्ट से।
तो चेतन बताते हैं कि वो सब लोग खामोश थे, एकदम खामोश, और बस उम्मीद यही कि जैसा उन लोगों ने प्लान किया है बिल्कुल वैसा ही हो, ये कंट्रोल डेमोलिशन कामयाब हो, आसपास की सोसाइटीज को कोई नुकसान ना हो। और हुआ भी कुछ वैसा ही। थोड़ा सा मलबा सड़क और ATS की दीवार की ओर जरूर गया, लेकिन कोई बड़ी हानि नहीं हुई और ठीक 10 सेकंड में भ्रष्टाचार की ये गगनचुंबा इमारत ढेर हो गई।
Bureau report, UP Tak।